हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा विश्वास पूरी उम्मीद है मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, जहां पे भी होंगे अपनी पढ़ाई को निरंतर कर रहे होंगे। हो चुका आगाज़ रण का, युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी। जो बच्चा निरंतर सही दिशा में मेहनत का पसीना बहाएगा, निश्चित ही मैदान जीत कर ले जाएगा। मैं आशीष आपके अपने YouTube channel physics by Ashish sir में दिल खोलकर स्वागत करता हूँ। आज कक्षा -12th का एक विशेष टॉपिक आपके सामने लेके आए हैं जिसका नाम है विद्युत धारा। बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में क्लियर रह, दिमाग में रहती हैं कि विद्युत धारा अदिश राशि है या सदिश राशि है। अगर अदिश राशि है तो क्यों अदिश राशि है, सदिश क्यों नहीं है, जबकि उसके पास डायरेक्शन होती है। ऐसे बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में होंगे, उन सभी के बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। एक एम्पियर की परिभाषा क्या होती है इसको जानने का प्रयास करेंगे। एक सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं इसके बारे में बात करेंगे, और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं उसके बारे में धीरे धीरे करके हम आज डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली टॉपिक का नाम है आज, इसको टॉपिक को हम निरंतर करते चलेंगे। टॉपिक का नाम है विद्युत धारा। टॉपिक का जो नाम है उसका नाम है विद्युत धारा। ये आगे हमारे साथ कैरी ऑन चलेगा। वैधुत धारा <clears throat> जिसे हम लोग इंग्लिश में electric current कहते हैं, वैद्युत धारा। जब भी धारा की बात आती है तो हमें दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि कहीं ना कहीं electric current की बात हो रही है। Electric current, धारा मतलब होता है अपना electric current. Electric current क्या होता है इसको जानने के लिए हम लोग प्रयास करेंगे। <clears throat> जब भी धारा की बात करते हैं मतलब तो धारा से, धारा के पहले आपको ये जानना होगा कि आवेश क्या होते हैं और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं। दरअसल चार्ज और इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं उनके बारे में चर्चा करते हैं। जब भी कोई हमारे पास चालक पदार्थ होता है, जब भी कोई कंडक्टर होता है, तो कंडक्टर के पास अपार मात्रा में हमारे पास क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं। जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके अंदर, चालक के अंदर, तो वो निरंतर गति करते रहते हैं और जब वो गति करते हैं तो उसके अंदर एक करंट फ्लो होने लगती है। हमें ये पता है कि जब भी कोई आवेश जो होता है वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा होता है तो उसके ऊपर बल लगता है। जब भी कोई आवेश क्यू किसी वैद्युत क्षेत्र में रखा होता है तो उसके ऊपर क्या लगता है, बल। जो बल लगता है वो दरअसल उस आवेश को धकेलने का प्रयास करता है। पॉजिटिव होगा तो बल लगता है, नेगेटिव होता है तो बल लगता है। तो जो आवेश होता है वो क्या करता है, धकेलने का प्रयास करता है। तो जब वो धकेलता है उस आवेश को या इलेक्ट्रॉन को, तो निश्चित है वो चलेगा, और जब वो चलेगा तो हमारे पास जो करंट है वो जनरेट होगी। तो अभी हम लोगों ने जो स्टैटिक पोर्शन पढ़ा है स्थिर विद्युत की, जिसको हम लोग बोलते हैं कूलाम का नियम, वैद्युत विभव, और भी जो टॉपिक्स हमारे साथ थे, वैद्युत धारिता, है ना, तो उसमें जो आवेश की स्थिति थी, वो आवेश की जो कंडीशन थी वो बेटा रुकी हुई थी। रुकी का होने का मतलब है कि आवेश जो था वो स्थिर था, रुका था। उसके हिसाब से हमने जो भी डेरिवेशन किए हैं वो सब आवेश को स्थिर रखते हुए किए हैं। अब जो आवेश है आपके पास, जो चार्ज है, वो मूव करेगा। मूव करेगा मतलब चलेगा। जब आवेश चलता है तो उसके कारण होती है करंट जनरेट। करंट जनरेट होती है तो करंट के बाद फिर जब हम लोग जैसे ही जंप करेंगे आपका मैग्नेटिक में, तो मैग्नेटिक में भी सेम प्रॉपर्टी होती है। जब भी चार्ज मूव करेगा तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बनेगी और इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी बनेगी। और इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक जो प्रॉपर्टी होती हैं वो भी आपस में कहीं ना कहीं लिंक करती हैं।
मैग्नेट से हम लोग इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी बना सकते हैं और इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी से हम लोग मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बना सकते हैं। मतलब वैद्युत क्षेत्र से जो आपका इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक होता है, मतलब वैद्युत क्षेत्र एक तरीके से हम कह सकते हैं करंट से हम लोग मैग्नेटिक फील्ड बना सकते हैं और मैग्नेटिक फील्ड से हम लोग करंट जनरेट कर सकते हैं। इसके बारे में हम धीरे-धीरे आगे करके चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि जो अपने पास वैद्युत धारा है उसकी डेफिनेशन क्या है, जो वैद्युत धारा है उसकी परिभाषा क्या है, उसको जानने का प्रयास करते हैं। जब वैद्युत धारा की बात करते हैं, जब धारा की बात करते हैं तो वैद्युत धारा की बहुत सिंपल सी हम डिफाइन अगर आपको बताएँ, वैद्युत धारा की बहुत सिंपल सी डिफाइन बताएँ तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जो आवेश हैं, जो गतिज अवस्था में आवेश पाए जाते हैं, यानी कि आवेशों की गति की जो स्थिति होती है उसी को हम लोग धारा कहते हैं। आवेशों की जो गति की स्थिति होती है, आवेशों की जो बहने की स्थिति होती है, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, धारा कह देते हैं। तो, अ, गतिक आवेश की जो अवस्था है, ऐसा भी बोल सकते हैं, गतिक, गतिक मतलब चलने वाले, गतिक आवेश की अवस्था, गतिक आवेश की अवस्था, गतिक आवेश की अवस्था वैद्युत धारा कहलाती है। गतिक आवेश की धा-, अ, अवस्था वैद्युत धारा कहलाती है। जब भी आवेश गति कर रहे होंगे तो जो स्थिति बनेगी उसे हम लोग धारा कहेंगे। उसे हम लोग क्या कहेंगे बेटा, धारा कहेंगे। या दूसरे तरीके से इसको डिफाइन किया जाता है, वो भी हम लिख ले रहे हैं बेटा। या इसको दूसरे तरीके से डिफाइन किया जाता है, किसी चालक में <clears throat> कोई कंडक्टर है अगर अपने पास, किसी चालक में प्रति सेकंड, किसी चालक में प्रति सेकंड, किसी चालक में प्रति सेकंड, <clears throat> किसी चालक में प्रति सेकंड प्रवाहित होने वाले, किसी चालक में प्रति सेकंड प्रवाहित होने वाले, प्रवाहित, प्रवाहित मतलब बहना, प्रवाहित होने वाले, होने वाले आवेशों की संख्या, किसी चालक में प्रति सेकंड प्रवाहित होने वाले आवेशों की संख्या वैद्युत धारा कहलाती है। वैद्युत धारा कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? वैद्युत धारा कहलाती है। <clears throat> ठीक है, इसे हम लोग क्या करेंगे बेटा, आई से प्रदर्शित करेंगे। जो धारा होगी उसको किससे प्रदर्शित करेंगे आप, आई से। इससे आई से प्रदर्शित करते हैं। धारा को किससे प्रदर्शित करेंगे बेटा, आई से। आई से प्रदर्शित करते हैं। जब भी आई दिखेगी तो हम जानेंगे किसकी बात हो रही है बेटा, वैद्युत धारा की बात हो रही है पूरी फिजिक्स में। पूरे फिजिक्स में जब भी धारा की बात होगी तो हम इसको किससे प्रदर्शित कर देंगे, आई से। आई मतलब करंट से हम इसको डिनोट करने वाले हैं। आई बराबर <clears throat> से हम लोग इसको डिनोट करेंगे। अब जो डेफिनेशन है उसके हिसाब से, चूँकि सारी चीज़ें जो फिजिक्स में बनती हैं वो कहीं ना कहीं डेफिनेशन के हिसाब से बनती हैं, तो हम इसको फॉर्मूले के हिसाब से अगर ड्राइव करना चाहें तो क्या लिखेंगे, वैद्युत धारा, वैद्युत धारा I is equal to आवेश प्रवाह होने की दर, मतलब आवेश प्रवाह होने की दर का क्या मतलब है कि वैद्युत प्रवाहित आवेश और बट्टे समय कितने टाइम में वो प्रवाहित हो रहे हैं। प्रवाहित आवेश, प्रवाहित, प्रवाहित आवेश क्यू और कितने समय में वो हो रहे हैं, ये समय टी। तो जनरली जो क्यू का फॉर्मूला, आई का फॉर्मूला बनता है वो आई बराबर क्यू बाई टी। आई बराबर क्या फॉर्मूला बन जाता है अपने पास, क्यू बाई टी। आई बराबर क्यू बाई टी, जहाँ क्यू क्या है आपके पास आवेश और टी क्या है समय। तो एकांक समय में किसी चालक में अगर हम टी की वैल्यू कितनी लेके चलें बेटा, वन, वन बोले तो एकांक या एक सेकंड, तब क्या कहानी होगी इस फॉर्मूले की, जो आई की वैल्यू होगी निश्चित है क्यू के बराबर हो जाएगी। जो टी की वैल्यू है वो एकांक करते हैं, मतलब एक सेकंड लेके चले हम, एक सेकंड क्यों लेके चलते हैं, स्टैंडर्ड डेफिनेशन बनानी होती है हमें, तो हम जो, अ, डिनोमिनेटर की वैल्यू है उसको क्या कर लेते हैं, एक कर लेते हैं। जब, अ, टी की वैल्यू वन हो जाएगी, यहाँ वन सेकंड हो जाएगा, तो जो आई होगा वो क्यू के बराबर होगा। मतलब जितने आवेश किसी चालक में प्रवाहित हो रहे होंगे वही किसका काम करेगा, आप करंट का। कब, जब एक सेकंड की बात हो रही होगी, मतलब एक सेकंड में किसी चालक में प्रवाहित होने वाले आवेशों की जो संख्या होती है, एक सेकंड में, एक सेकंड में किसी चालक से प्रवाह, किसी चालक में प्रवाहित होने वाले जो आवेशों की संख्या होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, वैद्युत धारा कहते हैं। अब चूंकि हम लोग पढ़ के आए हैं बेटा क्वांटीकरण सिद्धांत कक्षा, अ, -12th में पहला जो चैप्टर है हमारे पास, उसमें हम लोगों ने एक क्वांटीकरण सिद्धांत पढ़ा था, वो का, अ, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे आगे चल के। <clears throat> सबसे पहले ये देखते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा और करते हैं। ये जो है अपने पास ये तो जो धारा है उसके लिए हम लोग बात करेंगे मात्रक की और विमा की, या एम-, एक एम्पियर की परिभाषा की, ठीक है ना। पहले बात बेटा बात करते हैं मात्रक की, आई का मात्रक या धारा का मात्रक, धारा का मात्रक। पहले धारा के मात्रक की बात कर लेते हैं। धारा की मात्रक की बात जब करेंगे तो धारा किस किस से बनी है बेटा, क्यू और टी से। तो धारा का मात्रक किसके हिसाब से जनरेट होगा, क्यू और टी के हिसाब से। तो क्यू का मात्रक क्या होता है बेटा, आप, आवेश का मात्रक होता है कूलाम और समय का मात्रक होता है, आवेश का मात्रक होता है कूलाम, समय का मात्रक होता है सेकंड। तो क्या बन जाएगा मात्रक, कूलाम पर सेकंड। क्या बन जाएगा बेटा, कूलाम पर सेकंड। इसको सी लिखते हैं और इसको सेकंड को हम लोग सेकंड ऐसे लिख देते हैं, तो सी सेकंड इनवर्स भी हम इसको लिख सकते हैं। या, या जो कूलाम पर सेकंड है इसको ही हम लोग बेटा क्या बोलते हैं, एम्पियर बोलते हैं। क्या कहते हैं बेटा, एम्पियर। क्या कहते हैं बेटा, एम्पियर। इसको हम लोग एम्पियर बोलते हैं। किसको, कूलाम पर सेकंड जो होता है वो एम्पियर के बराबर होता है। कूलाम पर सेकंड जो होता है वो आपका एम्पियर के, आ, आ, बराबर होता है। जो आपने ये मात्रक लिखा है ये बेटा ऐसा ही मात्रक है। कौन सा मात्रक है बेटा, ऐसा ही, ऐसा ही बोले तो एम के सिस्टम में ये मात्रक लिखा है, ठीक है ना।
इस तरीके से हम लोग <clears throat> बात करते हैं एम्पियर जो हमारे पास मात्रक है वो कैसा है आपका, ऐसा ही मात्रक है। अब जब हम बात करते हैं बेटा एक एम्पियर की, किसकी बात करते हैं, एक एम्पियर। जब एक एम्पियर की परिभाषा की बात करते हैं हम, जब एक एम्पियर की परिभाषा की बात करते हैं तो यहाँ से जो एम्पियर की परिभाषा की डेफिनेशन बनती है वो ऐसे बनती है। अगर एम्पियर को आपको वन लेना हो तो ये वन हो जाएगा, कूलम पर सेकंड क्या करना है वन, और ये भी वन। यदि ऐसी कहानी हो बेटा ध्यान सुनेंगे, यदि, यदि टी बराबर हम लेके चलें बेटा वन सेकेंड, मतलब टाइम कितना लेके चलें वन सेकेंड, और जो चार्ज है अपने पास आवेश है वो भी कितने लेके चलें वन कूलाम। अगर किसी चालक में एक सेकंड में, यदि किसी चालक में एक सेकंड में, एक सेकंड में कितने चार्ज फ्लो हो जाएं एक कूलाम, तब उसमें जो करंट फ्लो हो रही होगी, तब जो आई की वैल्यू होगी, तब जो आई की वैल्यू होगी वह वन एम्पियर के इक्वल होगी। किसके इक्वल होगी बेटा, वन एम्पियर के इक्वल होगी। यदि एक सेकंड में एक कूलाम चार्ज किसी चालक से प्रवाहित हो जाए तब उसमें बहने वाली जो धारा होगी वो निश्चित है कितनी होगी बेटा, एक एम्पियर होने वाली है। कितनी होने वाली है, एक एम्पियर होने वाली है। तब इसकी परिभाषा हम जब लिखेंगे तो इसको कैसे लिखेंगे बेटा, यदि, यदि किसी चालक से, यदि किसी चालक से, यदि किसी चालक में, ऐसे यदि किसी चालक में एक सेकंड में, यदि किसी चालक में एक सेकंड में, एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हों, एक कूलाम आवेश प्रवाहित हों, एक कूलाम आवेश प्रवाहित हों, प्रवाहित हों, यदि किसी चालक में एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हों तब, तब चालक में, तब चालक में बहने वाली धारा, तब चालक में बहने वाली धारा, तब चालक में बहने वाली धारा एक एम्पियर होती है। कितनी होती है बेटा, एक एम्पियर होती है। तब चालक में बहने वाली धारा एक एम्पियर होती है। इतनी बात क्लियर है क्या बेटा? एक सेकंड में अगर किसी चालक में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हो जाए तब उसमें जो धारा बहेगी वो कितनी होगी आपकी, एक एम्पियर होने वाली है। तब उस चालक में जो धारा होगी वो कितनी होगी बेटा, एक एम्पियर होने वाली है। तब उस चालक में जो धारा होगी वो कितनी होगी बेटा, एक एम्पियर होने वाली है। इसका थोड़ा सा बेटा इसको हम एडजस्ट कर लें, थोड़ा सा रुकिए आप एक मिनट, ये लीजिए, सॉरी ये आपको दिख नहीं रहा था, अभी आपको दिखने लगेगा। चलिए अब आपके साथ क्लियर है ये पूरा एकदम। <clears throat> सॉरी आप इसको अब देख लेना अच्छे से, एक बार फिर से समझा दे रहे हैं हम, शायद ये पहले आ नहीं रहा था बेटा, हमने दे-, देख नहीं पाया, उसके लिए सॉरी। वैद्युत धारा की जब हम डिफाइन लिखते हैं बेटा तो हम ऐसा बोलते हैं कि गतिक आवेश की जो अवस्था होती है उसे वैद्युत धारा कहते हैं। यानी जो आवेश बहने की अवस्था है, जो आवेश फ्लो होने की अवस्था है किसी भी कंडक्टर में, जो आवेश फ्लो होने की जो अवस्था है उसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, वैद्युत धारा। या किसी चालक में एक सेकंड में जितने आवेश प्रवाहित होते हैं, या ऐसा बोल सकते हैं आवेश प्रवाह होने की दर, टी से डिवाइड करते हैं ना, आवेश को टी से डिवाइड करें, आवेश का टी समय से डिवाइड करने का मतलब है दर की बात हो रही है। तो आवेश प्रवाह होने की जो दर होती है उसको हम लोग वैद्युत धारा कहते हैं। आई बराबर क्यू बटे टी इसका फॉर्मूला होता है। अगर हम ऐसे डिफाइन करें कि टी की वैल्यू वन कर लें तो टी की वैल्यू वन सेकंड कर लें या एकांक कर लें तो जो आवेश होंगे वो धारा के बराबर हो जाएंगे। यानी आवेशों की जो संख्या होती है बहने की उसे ही हम लोग वैद्युत धारा कहते हैं। जब समय की वैल्यू कितनी हो, एक हो। जब मात्रक की बात करते हैं तो आवेश का मात्रक होता है कूलाम और समय का मात्रक होता है ऐसा ही सेकंड, तो इसका जो मात्रक है वो कूलाम पर सेकंड बन जाता है। या इसका जो दूसरा मात्रक होता है वो क्या होता है बेटा, एम्पियर होता है। तो एम्पियर बराबर कूलाम पर सेकंड लिख सकते हैं। एक एम्पियर को जब डिफाइन करना हो तो एक वैल्यू ये एक करनी है तो इन दोनों की वैल्यू भी वन वन होनी चाहिए। यदि एक सेकंड में किसी चालक में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हो तो उसमें बहने वाली धारा की वैल्यू एक एम्पियर होती है। ठीक है बेटा, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, <clears throat> थोड़ा सा चर्चा और करेंगे। अब बात करते हैं बेटा किसी चालक में जो धारा होती है उसकी जो दिशा होती है वो कैसी होती है। <clears throat> आवेश की जो करंट की जो दिशा है वो कैसी होती है। अब चूंकि ये एकमात्र ऐसी सदिश राशि है, सॉरी ये एकमात्र ऐसी राशि है भौतिक विज्ञान में कि इसके पास दिशा होते हुए भी ये अदिश राशि है। एकमात्र मतलब लगभग ऐसा कह सकते हैं हम लोग <clears throat> कि ऐसी राशि है ये फिजिक्स में कि जिसके पास दिशा होती है लेकिन दिशा होने के साथ एक ऐसी राशि होती है बेटा, अदिश राशि होती है। एकमात्र तो नहीं बोल सकते क्योंकि और भी भौतिक राशियाँ हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट हमारे पास हो जाती है। तो हम बात करते हैं धारा की दिशा की। किसकी बेटा? धारा की दिशा की। धारा की दिशा। तो जो धारा की दिशा होती है, जो धारा की दिशा होती है, आपको अगर बहुत अच्छे से हम समझाएं तो धारा की दिशा के लिए आपको क्या करना है, धारा की दिशा हमेशा इलेक्ट्रॉन के बहने की दिशा की होती है। जहां इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे होंगे उसकी विपरीत दिशा में, इलेक्ट्रॉन फ्लो होने की किसकी दिशा में बेटा, विपरीत दिशा में क्या बहती है, धारा बहती है। तो इसकी जो डिफाइन हो गई, धारा की दिशा हमेशा कहाँ होती है बेटा, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह होने की विपरीत दिशा, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह होने की विपरीत दिशा, इलेक्ट्रॉन प्रवाह होने की विपरीत दिशा में धारा की दिशा होती है, में धारा की दिशा होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो धनावेश होते हैं, दिशा होती है, यानी इसका मतलब ये हो गया कि धनावेश होते हैं, इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, ऋण आवेश, और जो आवेश होते हैं, आवेश वाहक होते हैं पॉजिटिव वाले, तो धनावेश जो होते हैं, धनावेशों की बहने की दिशा में धारा की दिशा होती है, और इलेक्ट्रॉन के प्रवाह होने की विपरीत दिशा में क्या होती है, वैद्युत धारा की दिशा होती है। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह होने की विपरीत दिशा में धारा की दिशा होती है। चलिए <clears throat> ये तो होगी धारा की दिशा। अब बात करते हैं धारा अदिश राशि है कि सदिश राशि है। जो धारा है वो अदिश राशि है कि सदिश राशि है, तो धारा एक अदिश राशि है। कैसी राशि है बेटा? अदिश राशि है। ये बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है हमारे समझने के हिसाब से कि अदिश एक राशि क्यों है। ये अदिश राशियां क्या होती हैं? वे राशियां जिनके पास परिमाण के साथ दिशा नहीं होती है वो और नहीं होती है, ऐसा बताया जाता है हमें। ऐसी भौतिक राशियां जो, हम्म, जिनके पास परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होती है, वो राशियां अदिश राशियां कहलाती हैं, ऐसा हम पढ़ते आए हैं। लेकिन जब हम ग्यारहवें हम आए थे तो हमने वेक्टर चैप्टर एक पढ़ा था। उस वेक्टर चैप्टर में ये बताया गया था हमें कि ऐसी राशियां जिनके पास परिमाण होता है, दिशा होती है, साथ के साथ वो वेक्टर नियमों का अगर पालन करती हैं तब वो सदिश राशियां कहलाएंगी, अन्यथा वो सदिश राशियां नहीं बनेंगी। बेटा फिर से सुनेंगे, ऐसी राशियां जिनके पास परिमाण होता है, दिशा होती है, साथ के साथ वो वेक्टर नियमों का पालन करती हैं, अर्थात जो आपके पास सदिश नियम होते हैं उनका पालन करती हैं, तब वो सदिश राशियां बनेंगी, अन्यथा वो सदिश राशियां नहीं बनेंगी। जैसे हम बात करते हैं बेटा अदिश राशि ये क्यों है, वैद्युत धारा एक अदिश राशि है, धारा एक अदिश राशि है, वो क्यों है, इसका कारण हम सुनते हैं और ध्यान से समझने का प्रयास करते हैं। <clears throat> जैसे मान लीजिए हमारे पास यहाँ से कोई करंट आ रही है, इस टाइप से यहाँ से कोई करंट आ रही है, ठीक है, यहाँ से करंट आ रही है बेटा तीन एम्पियर, कितनी आ रही है बेटा? तीन एम्पियर। और यहाँ से कोई करंट आ रही है आपके पास, मान लीजिए आपके पास जो करंट है <clears throat> वो आ रही है चार एम्पियर, कितनी आ रही है बेटा? चार एम्पियर। और ये जो एंगल बना रही है वो नाइन्टी डिग्री के साथ आ रही है, ठीक है, नब्बे डिग्री के एंगल के साथ ही आ रही हैं, ठीक है। जब ये आगे इस जंक्शन पर मिलेंगी, आगे जब ये जंक्शन पर मिलेंगी इस वाले पॉइंट पर, तो निकलने के बाद अगर हम कहें यहाँ पे ये करंट निकल रही है, तो कितनी करंट निकलेगी? तीन एम्पियर इधर से आई, चार एम्पियर इधर से आई, तो निश्चित है यहाँ पे कितनी धारा आने वाली है? सात एम्पियर धारा आने वाली है, ठीक है, सात एम्पियर धारा आने वाली है। <clears throat> जबकि अगर इसको वेक्टर नियम से हम देखेंगे, जबकि आप इसको वेक्टर नियम से देखोगे तो इसकी जो परिमाण आएगा इसके हिसाब से आई तीन एम्पियर है, I one कितनी है? तीन एम्पियर है, और आई टू कितना है आपका? चार एम्पियर है। इसके हिसाब से जब आप देखोगे इसको तो हम इसका जो परिमाण निकालेंगे आई बराबर वो कैसे आता है, दो सदिश, यदि दो सदिश राशियां अगर ये लेके चल रहे हैं हम, ये सदिश राशियां हैं, तो सदिशों का जो परिमाण आता है उसके माने ऐसा क्या होता है, जब दोनों के बी-, दोनों को सदिशों के बीच एंगल कितना होता है नाइन्टी डिग्री, तब उनका जो परिमाण आता है वो आएगा आपका I one square plus I two square आएगा कि नहीं। तो I is equal to क्या बन जाएगा, यहाँ से जो फाइनल निकलने वाली है सदिश नियम से, सदिश नियम से ये कौन सा हो गया बेटा, सदिश नियम, ये आपका सदिश नियम है। जबकि यहाँ पे जोड़ा है ये कौन सा नियम है बेटा आपका, अदिश नियम है। कौन सा नियम है, अदिश नियम है, ठीक है। तो सदिश नियम से क्या हो जाएगा, तीन का स्क्वायर करेंगे आप यहाँ पे, चार का स्क्वायर करेंगे, तो I is equal to क्या बन जाएगा आपका, तीन तिरका नौ, चार चौको सोलह, सोलह नौ क्या हो जाएगा बेटा आपका पच्चीस। तो आई बराबर रूट कितना हो गया पच्चीस। तो I is equal to क्या आएगा आपके पास पाँच का स्क्वायर, और यहाँ ऊपर रूट लगा है तो यहाँ इसको कैंसिल कर देगा, तो I is equal to क्या आ जाएगा फाइव एम्पियर। जबकि हमारे पास आंसर क्या आ रहा है बेटा सात एम्पियर, लेकिन जब सदिश नियमों से लगाया तो कितना आंसर आया पाँच। इसका मतलब यह है कि जो धारा है वो सदिश नियमों का पालन नहीं करती है, और जो भौतिक राशियां सदिश नियमों का पालन नहीं करेंगी वो राशियां क्या कहलाएंगी बेटा आपकी, अदिश राशियां बनेंगी। इतनी बात शायद आपको बहुत अच्छी समझ में आई होगी कि अदिश और सदिश राशियों का जो कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में वो निकल गया होगा। आपने कक्षा ग्यारह में चैप्टर जो पढ़ा था जिसका नाम था सदिश विश्लेषण, उसमें ये पढ़ाया जाता था कि दो सदिश राशियां यदि उनके बीच एंगल 90 डिग्री होता है तब उनका जो परिणामी आता है, जो रिजल्टेंट आता है, जो फाइनल आंसर आता है, वो उनके रूट के, अ, उनके, अ, उनका वर्ग करके अगर हम रूट के अंदर लिखते हैं तो परिमाण देता है। तो हमने परिमाण जब दोनों का निकाला कि इनका जो फाइनल आंसर आएगा वो पाँच एम्पियर आएगा, लेकिन इसका जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है, सात एम्पियर आ रहा है। इसका मतलब है सदिश नियमों का पालन नहीं करती है, अर्थात जो आपके पास धारा है वो कैसी राशि है बेटा, एक अदिश राशि है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी एकदम से। <clears throat> चलिए आगे बात करते हैं कि जो आपके पास एक सेकंड में सर आपने कहा है कि एक सेकंड में प्रवाहित होने वाली जो धारा, एक सेकंड में प्रवाहित होने वाले जो आवेश होते हैं वो हमारे पास क्या बनते हैं, <clears throat> धारा बनती है। तो एक सेकंड में, एक सेकंड में दरअसल कितने आवेश प्रवाहित हो जाते हैं, एक सेकंड में किसी चालक में कितने आवेश प्रवाहित हो जाते हैं यदि धारा की वैल्यू एक सेक-, अ, एम्पियर हो। तो हमने जो आई बराबर पढ़ा है बेटा वो क्या पढ़ा है, क्यू बाई टी पढ़ा है, पढ़ा है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आई बराबर कूलाम के, अ, आपका ना जो हमने पहला चैप्टर पढ़ा था उसमें क्वांटीकरण सिद्धांत पढ़ा था, आई बराबर सॉरी क्यू बराबर एन ई, जहाँ, अ, एन क्या होता था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ करते थे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ई क्या होता था, आवेश, अ, पर जो आपका चार्ज है, चार्ज इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है तो वो है charge of electron, <clears throat> charge of electron, ये हमने पढ़ा है। चलिए तो क्यू की जगह पे हम वो N E upon T shift कर सकते हैं बेटा, कितना शिफ्ट कर सकते हैं, आई बराबर एन ई अपॉन टी। अगर एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, हम ये कह रहे हैं आपसे यदि इसमें देखना ध्यान से देखना बेटा, यदि ऐसी कहानी हो बेटा, यदि <clears throat> N बराबर आपके पास कितना हो, निकालना है आपको कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे, ये तो बात की बात है। यदि ऐसा हो टी बराबर कितना हो बेटा आपके पास एक सेकेंड हो, कितना हो एक सेकेंड, और एक सेकेंड में जो धारा बह रही हो वो इतनी हो बेटा एक एम्पियर, कितनी हो एक एम्पियर। एक सेकंड में अगर एक एम्पियर की धारा बह रही है तो हम ये पूछना चाह रहे हैं आपसे कि उसमें कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे होंगे। जब धारा बह रही हो तो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे होंगे, जब धारा बह रही है तो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे होंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों के बहने के जो गुण होता है या इलेक्ट्रॉनों का जो बहना होता है उसे हम लोग धारा कहते हैं। तो एक एम्पियर की धारा बह रही है एक सेकंड में, तो उसमें एक सेकंड में इलेक्ट्रॉन भी तो फ्लो हो रहे होंगे, तो कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं वो हमें निकालना है। चलिए देखते हैं, तो इसके हिसाब से क्या बन जाएगा, इसलिए चलिए देखते हैं यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है बेटा, एक एम्पियर, एक एन की वैल्यू हमें निकालना है, ई की वैल्यू होती है one point six ten to की पावर बेटा नाइनटीन माइनस का अपॉन वन एम्पियर हो गया कि नहीं। चूंकि हम जानते हैं कि एन की जो वैल्यू है one point six ten to की पावर माइनस नाइनटीन होता है, तो जब टी बराबर वन सेकेंड रखेंगे, आई बराबर एक एम्पियर, तो एन की वैल्यू निकालनी है, तो आई बराबर वन एम्पियर हो गया, एन की वैल्यू फाइंड करनी है, ई की वैल्यू आवेश होता है इतना चार्ज पर, हाँ, और टी की वैल्यू होगी बेटा वन सेकेंड, तो N is N into one point six ten to की power minus nineteen is equal to one हो जाएगा। एन निकालना है तो एन बराबर क्या बन जाएगा, one upon one point six ten to की पावर माइनस नाइनटीन, पॉइंट हटाएंगे बेटा जीरो बढ़ाएंगे तो एन बराबर क्या हो गया टेन अपॉन सिक्सटीन, इस पावर को ऊपर शिफ्ट कर देंगे तो टेन की पावर प्लस का उन्नीस बन जाएगा, एक पावर और इसकी हम लोग खींच लेंगे तो ये हंड्रेड बन जाएगा, अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, टेन टू की पावर कितना हो जाएगा बेटा अठारह, इसको काटेंगे कितना बन जाएगा <clears throat> एन इज इक्वल टू सोलह पंचे अस्सी, सोलह पंचे सोलह छक्का छियानवे, पॉइंट लगाएंगे सोलह दूनी बत्तीस और सोलह पंचे अस्सी, टेन टू की पावर एट टीन कितना हो जाएगा बेटा एटीन। तो इतने इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं एक सेकंड में। किसी चालक में एक, अ, किसी चालक में एक सेकंड में कितने आवेश फ्लो होते हैं बेटा, six point two, uh, five ten to की पावर अठारह इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो आपके फ्लो हो जाते हैं एक सेकंड में। तो एक सेकंड में फ्लो होने वाली इलेक्ट्रॉनिक संख्या कितनी है, इतनी है। आज के लिए इतना ही करते हैं, आगे हम लोग इसी को कैरी ऑन करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, छोटे बच्चों से प्यार कीजिए, बड़े लोगों का सम्मान कीजिए, अपना व्यक्तित्व इस तरीके से विकसित कीजिए कि लोग आपके साथ रहना पसंद करें। Thank you so much, all the best.